So hello everyone, welcome back to Rankers class 9 10 10। तो यार सबसे पहले तो मैं सबसे सॉरी बोलना चाहूँगा क्योंकि हमारी क्लासेस अभी कल भी नहीं हो पाई थी, है ना। इंटरनेट इशू यार, आप समझ लो, जो भी चीज़ें समझ लो, है ना, हम थे नहीं ऑफिस पे, ऐसा कुछ रीज़न था तो इसके कारण नहीं हो पाई। बट हम डेली अब ट्राई करेंगे यार कंटिन्यू करने का, भले अगर लाइव नहीं हो पाए तो रिकॉर्डेड ही सही, बट आपके लेक्चर्स जो होंगे वो कंटिन्यू बेसिस पे ही होंगे, है ना। तो चलो, हमने कहाँ तक बातें की थी, कंसनट्रेटेड Acids क्या होती हैं, डाइल्यूटेड Acids क्या होती हैं। कंसनट्रेटेड की बात की थी हमने भैया, अगर हम चीनी की और पानी की बात कर रहे हैं, ठीक है, अगर पानी में हम चीनी की कंसंट्रेशन की बात करें, है ना, हमने आधा किलो चीनी लिया था, है ना, और एक किलो लिया था, तो हम बात करते हैं अगर कंसंट्रेशन की, तो जो एक किलो वाला होगा उसमें चीनी का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा। सिमिलर हम बोल सकते हैं कि जब हम क्या बोल सकते हैं भैया कि हमने कोई एक बीकर लिया, इसमें क्या डाला था, एच टू ओ वाटर, ठीक है, वाटर डाला था, प्लस हमने क्या डाला, एसिड, है ना, हमने एसिड डाली जिसमें एसिड की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी वाटर के लेस, इट मीन्स आप नियरली ज़ीरो भी बोल सकते हो, ठीक है, नियरली ज़ीरो भी बोल सकते हो, बट आप ये समझो कि एसिड की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, मोस्टली वहाँ पे क्या डोमिनेट कर रहा है, एसिड। अगर डाइल्यूटेड की बात करें तो वाटर इसमें एसिड के मुकाबले, है ना, Acids की मात्रा जो है वो कम है, है ना। वाटर प्लस एसिड ही हम जब भी कंसंट्रेशन की बात करते हैं दो चीज़ों के रिस्पेक्ट में ही बात करते हैं ना, कंसंट्रेटेड डाइल्यूटेड, जिसमें वाटर थोड़ा ज़्यादा है, है ना, कंसंट्रेशन में आपकी एसिड की मात्रा ज़्यादा है, ठीक है, और डाइल्यूटेड में क्या है वो कम है, है ना। चलो अब आगे बात करते हैं addition of acid bases to water, है ना। हमने क्या बोला था कि हम डायरेक्टली वाटर को एसिड में नहीं ऐड कर सकते, है ना, क्यों? क्योंकि वो हाईली एक्सोथर्मिक हो जाएगा, है ना, हाईली एक्सोथर्मिक होगा। जैसे हमने कंटेनर एक लिया था, ठीक है, हमने कंटेनर लिया था, ये फुल टू फुल एसिड से भरा हुआ था, है ना। हमने एक बॉटल यहाँ पे क्या किया, एच टू ओ डाला, ठीक है। अगर आप यहाँ ऐसे ऐसे खड़े हो कुछ, ठीक है ना, दिख रहा है ना, ऐसे अगर आप खड़े हो तो आपके ऊपर क्या आ जाएगा भाई, कुछ एक्सोथर्मिक है तो वो कुछ रिलीज करेगा और आप जल भी सकते हो, है ना, इन्फ्लेमेबल होता है, है ना, जल भी सकते हो। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि डायरेक्टली हम वाटर नहीं ऐड करते, वाटर में थोड़ा थोड़ा हम Acids ऐड करते जाते हैं, है ना, क्योंकि वो हाईली एक्सोथर्मिक होती है, एनर्जी रिलीज करती है। When we add acids to water it releases H plus in solution. अगर हम बात करें सॉल्यूशन में, ठीक है, हमने क्या किया, एच सी एल ऐड किया, ठीक है, एसिड है हमारा, है ना, एच सी एल एसिड है। हम जब भी वाटर में एसिड को स्लोली स्लोली कभी भी ऐड करते हैं, स्लोली स्लोली करते हैं, है ना, एक्सोथर्मिक है तो वो एनर्जी रिलीज करता है, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी रिलीज कर देता है, तो हम स्लोली स्लोली इसको ऐड करते हैं। अगर जब भी ये रिलीज होगा, जैसे एच सी एल plus H two O हम कभी भी अगर करते हैं, ठीक है, वाटर में ऐड करते हैं, ठीक है ना, तो ये क्या करता है, सॉल्यूशन में H प्लस आयन और Cl माइनस आयन में टूट जाता है, ठीक है, H प्लस आयन और Cl माइनस आयन में टूट जाता है। अब हम बात करते हैं कि क्या H प्लस ऐसे ही स्टेबल रहता है। देखो H प्लस की एक प्रॉपर्टी होती है कि वो कभी भी सिंगल एग्जिस्ट नहीं करता, वो अनस्टेबल होता है, वो तुरंत क्या करता है, जो हमारा वाटर था, ठीक है, उससे रिएक्ट कर जाता है H plus plus H two O, ठीक है, ये रिएक्ट करके H three O plus hydronium ion बना लेता है, ठीक है। इसका नाम क्या हमने बताया था आपको, हाइड्रोनियम आयन, ठीक है, ये हाइड्रोनियम आयन बना लेता है। ये कभी भी अलोन एग्जिस्ट नहीं करता है। H प्लस की अगर हम बात कर रहे हैं तो वो अलोन एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है, कि it forms H three O plus after reacting with H two O, ठीक है ना। इतनी चीज़ें समझ में आ रही हैं, समझ में आ रही, कमेंट करते रहो, ठीक है। मैं चेक करता रहूँगा ये स्ट्रीम चाहे लाइव हो या फिर प्रीमियर हो, मैं चेक कमेंट्स चेक करते रहूँगा कौन कौन लोग कमेंट्स कर रहे हैं, आपके रिप्लाई में करता रहूँगा, है ना। तो आपको एटलीस्ट कमेंट करना है सबको। चलो Acids की बात कर रहे हैं हम, तो Acids को जनरली हम थोड़े से और अपर लेवल की अगर बात करें तो हम कैटेगराइज करते हैं दो पार्ट में। सबसे पहले हमने क्या समझा था, कंसंट्रेटेड होती है या तो डाइल्यूटेड होती है, हमने इनिशियली यही समझा था। बट थोड़ा सा और हमने स्टडी किया, थोड़ा सा और बेसिक हम गए तो हमने देखा कि एसिड स्ट्रांग होती है, कुछ वीक्स होती है। अब स्ट्रांग कौन सी होती है, है ना, स्ट्रांग कौन सी होती है, तो हमने क्या बोला कि जब भैया हम एसिड को वाटर में मिलाते हैं, ठीक है, एसिड को वाटर में मिलाते हैं, दोनों कंडीशन में हम वाटर में मिलाते हैं, तो जो वाली एसिड, जो वाली एसिड कंप्लीटली क्या होती है, टूट जाती है किसमें, H प्लस आयन में, ठीक है, जो अपना कंप्लीट डिसोसिएशन कर लेते हैं। जैसे एसिड का काम है कि वो H प्लस आयन रिलीज करता है, है ना, जब भी वो सॉल्व आप वाटर में ऐड करते हो अपने आयंस को तोड़ देता है, तो जो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाता है, जो अपने आप को कंप्लीटली डिसोसिएट कर लाता है, जैसे हम HCl की बात करें तो वो completely H plus plus Cl minus ion दे देता है कंप्लीटली, ठीक है, नियरली कंप्लीटली आप बोल सकते हो, ठीक है, कि मोस्टली वो अपना पूरा आयंस तोड़ देता है, ठीक है। वो क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग Acids, जो कि वाटर में मिलाए जाने के बाद अपने आप को पूरी तरीके से तोड़ लेते हैं। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे H plus ion Cl minus ion को हमने वाटर में ऐड किया, ठीक है, पहले वो कैसे थे, ऐसे कॉम्बिनेशन में थे, एक दूसरे से कंबाइन थे, है ना, ये एक दूसरे से कंबाइन थे ऐसे, आप ये बॉन्ड हम लोग दिखाते हैं ऐसे कि वो ऐसे कंबाइंड थे, बट जैसे हमने वाटर में ऐड किया तो वो H प्लस और Cl माइनस आयन में टूट गए, अपने आप को उसने क्या किया, डिसोसिएट कर लिया कंप्लीटली, ठीक है। और वीक Acids की बात करें तो वीक Acids भी टूटते हैं, ठीक है, ये भी टूटते हैं, ऐसा नहीं कि ये नहीं टूटते, बट ये क्या होता है, ये कम टूटते हैं। जैसे ये कभी 40% टूट गए, है ना, या फिर आप सिक्सटी परसेंट बोल दो, या सेवेंटी परसेंट बोल दो। अब वो डिपेंड करता है कितनी वीकर एसिड है, है ना, कितनी वीकर एसिड है। तो हम एग्जांपल्स ले लेते हैं, कुछ एग्जांपल देखो, एच एन ओ थ्री हो गया हमारा, H two S O four हो गया, एच सी एल, ये क्या है, स्ट्रॉन्गर Acids हैं। आप इन्हें अगर वाटर में डालते हो, ठीक है, तो ये कंप्लीटली अपने आप को डिसोसिएट करते जाते हैं। बट अगर हम बात कर रहे हैं वीक एसिड की, है ना, जब अगर हम बात करें वीक एसिड की, तो इसमें हम क्या लिए, C H three C O H, है ना, तो ये क्या होते हैं, कुछ अपने आप को कम तोड़ते हैं। H two C O three carbonic acid, है ना, अपने आप को कम तोड़ते हैं, कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं कर पाते, ठीक है। इनका कुछ परसेंटेज होता है जितने पे ये तोड़ते हैं अपने आप को, ठीक है। तो आप ऐसे समझा करो कि जो चीज़ें आप मान लो कोई एक चीज़ ले रहे हो, मिट्टी का ही बर्तन ले रहे हो, अगर आप उसे कंप्लीटली तोड़ दिए तो आप स्ट्रांग हो, ठीक है। अगर आपने उसे कंप्लीटली तोड़ दिया तो आप स्ट्रांग हो, है ना। अगर आप नहीं तोड़ पाए तो आप वीक हो, ठीक है, ऐसे समझ सकते हो आप उसको। चलो अब आगे चलते हैं हम। तो Acids और बेस से हम कुछ देखते हैं रिएक्शंस होती हैं, है ना। हमारा, हम ह्यूमन नेचर है हमारा भाई कि हम शांति से नहीं बैठ सकते हैं <laughs> हम शांति से नहीं बैठ सकते, हम कुछ ना कुछ करते रहते हैं, हम कुछ लड़ाई करते रहते हैं, कुछ रिएक्शंस कराते रहते हैं, हमारे माइंड में कुछ चीज़ें आती रहती हैं हमेशा। ऑब्वियस सी बात है कि आप नॉर्मली बैठे हो तो कुछ ना कुछ आपके माइंड में आना ही आना है, ठीक है। तो हमने क्या किया कि एसिड और बेस का रिएक्शन कराना स्टार्ट कर दिया। सबसे पहले हमने क्या किया, मेटल से रिएक्शन करा दिया, है ना। सबसे पहले हमने मेटल से रिएक्टेड करा दिया। तो जब हम मेटल से, तो ये क्या हमने लिया, एग्जाम्पल एक देखते कि हमने मेटल से एसिड की जब रिएक्शन कराई, ठीक है, हमने जब भी, भी मेटल से एसिड की रिएक्शन कराई तो उसने क्या किया, देखो एक्वस फॉर्म में हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया तो जिंक क्लोराइड बना, ठीक है, जिंक क्लोराइड बना और उसने क्या किया, हाइड्रोजन गैस को रिलीज कर दिया, ठीक है। तो आप सिंपली बोल सकते हो कि कभी भी हम एसिड का जब भी, भी रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, हम एसिड का जब भी रिएक्शन कराते हैं तो वो क्या करता है, अपने आप को कंप्लीटली तोड़ देता है, ठीक है। मेटल से जब भी आप रिएक्शन कराते हो तो वो अपने आप को तोड़ता है प्लस हाइड्रोजन गैस रिलीज कर देता है, ठीक है, हाइड्रोजन गैस रिलीज कर देता है। आप जैसे आप NCERT में देख सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर नहीं होगा डायग्राम, बट आप देख सकते हो कि यहाँ हमने क्या लिया था, जिंक के छोटे छोटे टुकड़े लिए थे, ठीक है। हमने ये एक अपना बीकर लिया था, टेस्ट ट्यूब बोल सकते हो आप। हमने ये जिंक के छोटे छोटे टुकड़े लिए थे, इसमें हमने Acids मिलाए, ठीक है, Acids मिलाए, है ना। फिर हमने देखा कि हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रही थी, ठीक है, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रही थी, तो आप जानते हो कि वो एक्सोथर्मिक होती है, है ना। तो हमने क्या किया, एक सोप बबल ले लिया, यहाँ पे सोप का सॉल्यूशन ले लिया हमने, है ना। आप देखते हो, आप कहीं घूमने जाते हो तो आप क्या करते हो, वो खरीदते हो ना बीस रुपये वाला, उड़ाते हो जो, तो वैसे ही बबल्स निकलने लगे, ठीक है, ऐसे ही बबल्स ऐसे ऐसे निकलने लगे इस सॉल्यूशन से। तो आप जानते हो कि काफ़ी ज्वलनशील होती है, है ना, काफ़ी एक्सोथर्मिक होती है। तो हमने एक कैंडल यहाँ पे लगाया जब, ठीक है ना, ये ऐसे ऐसे कैंडल हमने कुछ लगाया तो ये कैंडल क्या हो गई, जल गई, ठीक है। तो हम ऐसे हमने देखा कि ये हाइड्रोजन गैस ही है, ठीक है, कि ज़्यादा ज्वलनशील क्या होती है, हाइड्रोजन गैस ज़्यादा ज्वलनशील होती है। तो हमने ऐसे आइडेंटिफाई किया, ये एक मेथड था हमारा, है ना। आप एग्जाम में देखो समझ लेना कि हमने एक आ, अपना बीकर लिया था या फिर टेस्ट ट्यूब, आप आपके ऊपर क्या आप लेते हो, ठीक है। हमने उसमें जिंक के कुछ टुकड़े डाले मेटल्स के, फिर उसमें हमने Acids मिलाए तो रिएक्शन हुई, हाइड्रोजन गैस क्या हो गई, रिलीज हो गई, ठीक है, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो गई, है ना। अब उसके बाद क्या हुआ, हमने सोप का बबल का सॉल्यूशन लिया सोप का, ठीक है, हमने उसमें से हाइड्रोजन गैस पास कराई तो वो क्या किए, सोप बबल्स उसमें से निकल गए कुछ, ठीक है। अब हम जानते हैं कि भैया हाइड्रोजन गैस काफ़ी ज्वलनशील होती है, तो हमने क्या किया, एक कैंडल रखा उसके सामने, जैसे हमने ये सॉल्यूशन लिया तो इसके सामने ये कैंडल जल गई, है ना, ये कैंडल जल गई, जादू हो गया। यही आप जादू दिखा दो काफ़ी लोगों को तो ये काफ़ी लोग सरप्राइज हो जाते हैं ना। जो लोग Science नहीं जानते वो लोग तो सरप्राइज हो ही जाएंगे, है ना। कभी करके दिखा देना घर में आप लोग। चलो अब बात करते हैं Bases की। तो Bases आप जनरली क्या बोल सकते हो कि मेटल्स का जब भी आप रिएक्शन कराओगे एसिड के साथ, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, आपको हाइड्रोजन गैस बाहर देंगे, ठीक है, हाइड्रोजन गैस बाहर दे देंगे। तो सिंपल सी बात थी, है ना। अगर Bases की बात करें, अब हमने एसिड की बात कर ली, अब Bases की बात करें, अगर Bases होते हैं, ठीक है, Bases क्या करते हैं, मेटल्स के साथ रिएक्ट करते हैं, तो सोडियम जिंकेट बनाया, हाइड्रोजन गैस दिया। बट Bases के केस में क्या है, थोड़ी सी चीज़ें अलग हैं, ये हर केस में ऐसा नहीं करते, है ना, जनरली ये ऐसा नहीं करते, बट हाँ नॉर्मली कभी कभी ये चीज़ें हो जाती हैं कि वो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व कर देते हैं, बट सारे केसेस में नहीं करते, है ना। मैं एक दे दूंगा पीडीएफ की फॉर्मेट में एक चीज़, उसमें सारी चीज़ें लिखी होंगी, कौन कौन से मेटल्स देते हैं, है ना, कौन से नहीं देते हैं, तो आप एक बार ज़रूर उसको देख लेना। चलो अब सॉल्ट्स की बात कर लेते हैं। हम जानते हैं भैया कि जब एसिड और बेस हम मिलाते हैं, ठीक है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होती है, ठीक है, सॉल्ट्स बनते हैं। अब सॉल्ट्स होते क्या हैं, जैसे देखो salt is an ionic compound, ठीक है, salt is an ionic compound that results from neutralization reaction of acid and base. तो हम बोल सकते हैं कि एसिड प्लस बेस अगर हमने मिलाया, ठीक है, एसिड प्लस बेस हमने मिलाया तो क्या बना, सॉल्ट प्लस वाटर। ये तो सबको पता है, है ना, ये तो हर बच्चा बच्चा जानता है भाई, क्लास सिक्स की चीज़ है, ठीक है, है ना। Salts are constituted of positively charge ion known as cation, ठीक है। तो एसिड देखो क्या होता है, दो पार्ट में टूटता है, H plus और मान लेते हैं Cl माइनस, हमने हाइड्रोक्लोरिक ही लिया, ठीक है, हमने बेस क्या ले लिया, NaOH, तो ये भी टूटा Na plus OH माइनस. तो आप सोचो कि देखो, आप सोचो कि हमने एसिड का एसिड का हमने क्या लिया, एनायनिक पार्ट, ठीक है, और बेस का कैटायनिक पार्ट हमने रिएक्ट रिएक्शन करा दिया। तो एसिड बेस हम जब भी कराते हैं, ठीक है, तो आपका H प्लस और OH माइनस मिलके क्या बनाता है भैया, वाटर, ठीक है, ये हो जाता है H2O। अब ये क्या होता है, NaCl बन गया, है ना। हमने एक देखो एग्जाम्पल के फॉर्म में देख रहे हैं, तो जब भी आप देखो ये आयनिक फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, एक्वस फॉर्म में अगर है, है ना, एक्वस फॉर्म में है अगर, तो ये क्या होता है, बेसिकली सॉलिड्स होते हैं, ठीक है, ये सॉलिड्स होते हैं, बट ऐसा नहीं कि ये एक्वस फॉर्म में नहीं एग्जिस्ट कर सकते, है ना। जब भी एक्वस फॉर्म में होंगे ये आयनिक फॉर्म में होंगे। कैसे, ये Na, Na प्लस और Cl माइनस के फॉर्म में एग्जिस्ट करेंगे। आप इनको क्या बोलते हो, केटायन, जिस पे पॉजिटिव चार्ज होता है। कोई भी सॉल्ट अगर लेते हो आप, ठीक है, कोई भी सॉल्ट लेते हो, इसको अगर आप डिसोसिएट करते हो तो जो मेटल पे पॉजिटिव चार्ज है वो क्या है हमारा, केटायंस है, ठीक है, और अगर निगेटिव चार्ज है तो वो क्या है, एनायंस, ठीक है ना। अभी आपको बस इतना ही समझना है कि आपके माइंड में हमेशा सबसे पहले क्या चीज़ें आती हैं, निगेटिव चीज़ें आती हैं, है ना। कभी पॉजिटिव तो हम सोचते नहीं अपने बारे में, तो हमारे माइंड में हमेशा क्या आती है, निगेटिव चीज़ें ही आती हैं। तो आप सोचो निगेटिव और ए बी सी डी आप पढ़ते हो तो ए सबसे पहले आता है, तो ए सबसे पहले क्या आती है हमारी चीज़ें, निगेटिव, है ना। ए बी सी डी पढ़ते हो तो ए पहले आता है, तो आप बोल सकते हो एनायन, ठीक है, एनायन, ठीक है। सिंपल सा मेरा मेथड था याद करने का, वैसे मैं और भी तरीके याद करता था, है ना, बट आप ऐसे याद करो कि नेगेटिव चीज़ें आपके माइंड में आती हैं तो आप एनायन से याद करो, है ना। चलो अब बात करते हैं how do metal carbonates and metal hydrogen carbonates react with acids. तो देखो मेटल कार्बोनेट क्या होते हैं, कार्बोनेट आपको पता है सी ओ थ्री कंपाउंड्स, ठीक है। हाइड्रोजन कार्बोनेट तो आप हाइड्रोजन लगा दो, यही होगा, है ना, यही होगा। सिंपल सी चीज़ है भाई कि हम क्या करें, कार्बोनेट सी ओ थ्री हो गया, ठीक है, एच सी ओ थ्री क्या हो गया हमारा, हाइड्रोजन कार्बोनेट। अगर मेटल की बात करें तो हम उसे एम से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है, एम से डिनोट कर रहे हैं हम मेटल से। अगर M C O three plus हम किसी एसिड का रिएक्शन करा रहे हैं, ठीक है, तो हमें क्या मिल रहा है, सॉल्ट मिल रहा है, प्लस एच टू ओ मिल रहा है, प्लस सी ओ टू क्या हो रहा है, रिलीज हो जा रहा है, ठीक है। ये चीज़ें हो रही हैं कब के केस में भैया, जब हम मेटल कार्बोनेट का रिएक्शन करा रहे हैं एसिड से, ठीक है, तब क्या चीज़ें मिल रही हैं हमें, सॉल्ट मिल जा रहा है, वाटर मिल जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जा रहा है। Same case metal hydrogen carbonate के केस में भी होगा। अगर एसिड से रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, तो सॉल्ट मिलता है प्लस एच टू ओ मिलता है प्लस कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाता है। तो आप एक चीज़ समझो, सिंपली समझो कि हम जब न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन पढ़ते हैं, ठीक है, हम जनरली न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन जब भी पढ़ते हैं तो हम क्या सोचते हैं, एसिड प्लस बेस का रिएक्शन कराते हैं तो हमें सॉल्ट प्लस वाटर मिलता है। ये गैस तो निकल गई है ना, ये वाली गैस क्या हो गई, ये तो निकल गई भाई, है ना, ये वाली गैस क्या हो गई, निकल गई। अब हमारे पास अगर इसको हटा दें, ठीक है, इतने पार्ट को हम अगर हटा दें तो हमें क्या मिला, सॉल्ट प्लस वाटर। तो हम क्या बोल सकते हैं कि ये वाले जो हमारे होते हैं मेटल कार्बोनेट्स या फिर मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स, ये क्या होते हैं भैया, बेस होते हैं, है ना, बेसिक इन नेचर बोल सकते हो या फिर बेस ही बोल सकते हो, ठीक है। आपके ऊपर आप क्या समझना चाहते हो, तो बेसिकली आप क्या बोल सकते हो कि बेस है, है ना, बेसिक इन नेचर है, इनका जो नेचर है वो बेसिक होता है, ठीक है। आप एग्जाम्पल की भी बात करो अगर, ठीक है, एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं अगर, तो हम इसको रिलीज कर, इरेज कर देते हैं, ठीक है ना। एग्जाम्पल्स की बात करते हैं, चलो कोई एक हम कार्बोनेट लेके देखते हैं क्या चीज़ें बन के बाहर आ रही हैं, ठीक है ना, क्या चीज़ें बन के बाहर आ रही हैं, इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे हम कैल्शियम की ही बात करते हैं, ठीक है, कैल्शियम की ही बात करते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट हमारा कैल्शियम का कार्बोनेट है, ठीक है, और हाइड्रोजन क्लोराइड, ठीक है, एच सी एल, सिंपल सी एकदम एसिड है, हमने रिएक्शन कराया, ठीक है, हमने रिएक्शन कराया। आप सोचो कि कभी भी कैल्शियम से क्या टूटेगा, सी ए टू प्लस, ये क्या होगा, सी ओ थ्री टू माइनस, ठीक है। अब आप बोलोगे सी ओ थ्री टू माइनस कैसे आया, ऑक्सीजन अगर सिंगल है तो ये टू माइनस डिनोट करता है, ठीक है, अगर थ्री है तो थ्री माइनस टू क्या करोगे आप, माइनस सिक्स हो गया, ठीक है। और एक कार्बन कितना दे सकता है, प्लस फोर, तो प्लस फोर माइनस सिक्स करोगे तो माइनस टू आएगा ना भाई, ठीक है। आप ऐसे समझा करो चीज़ें, अगर आपको नहीं याद है तो आप ऐसे चीज़ें समझा करो कि ऑक्सीजन में कितने होते हैं, छः इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, है ना, आउटर मोस्ट में दो इलेक्ट्रॉन्स और मिल जाते तो उसको ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता। तो ऐसे बेसिक बेसिक चीज़ें ऐसे देखा करो, ठीक है ना। तो रिएक्शन करा के क्या बनाएगा, C A C L two plus H two O plus C O two, ये रिलीज हो जाएगा। अब आपका काम है रिएक्शन बैलेंस है कि नहीं, अगर नहीं बैलेंस है तो आप बैलेंस कर लीजिएगा, ठीक है, कोई टेंशन वाली बहुत बड़ी बात नहीं है। बट कैल्शियम कार्बोनेट हमने लिया, इसको अगर हम ये बोल देते हैं, ठीक है ना, मुझे जहाँ तक लग रहा है अब रिएक्शन बैलेंस हो गई है, ठीक है, चलो बोल सकते हैं कि बैलेंस हो गई है, हाँ बैलेंस है, ठीक है, टू एच सी एल हमने कर लिया। तो calcium carbonate plus hydrochloric acid का हमने कराया, ठीक है, तो क्या हो गया भैया, हमारा सॉल्ट बनाइए, ये क्या है, अगर इसकी बात करें तो ये क्या है, सॉल्ट है भाई, है ना, ये सॉलिड फॉर्म में भी रह सकता है, आयनिक फॉर्म में भी रह सकता है, ठीक है। अगर वाटर एक्वस फॉर्म की बात करें सॉल्ट, तो वो क्या होता है, आयनिक फॉर्म में, उसके आयंस टूटे हुए होते हैं, पॉजिटिव कैटायन निगेटिव एनायन, ठीक है। चलो तो हमने ये समझ लिया कि जो हमारे कार्बोनेट्स हैं, हाइड्रोजन कार्बोनेट्स हैं, वो क्या है, बेसिक इन नेचर है, बेसिक इन नेचर, ठीक है।
हमने सिंपल सी चीज़ समझी। अब आगे हम जब Bases से रिएक्ट कराते हैं, ठीक है, इनका है ना, ये क्या थे, बेसिक इन नेचर थे, ये भी Bases थे, प्लस हमने बेस का फिर से रिएक्शन कराया, ठीक है, तो क्या होगा, नो रिएक्शन, ठीक है, नो रिएक्शन, क्योंकि आप Bases का जब Bases से रिएक्शन कराओगे, मान लो हमने ले लिया NaOH, कोई एग्जांपल लेके देखते हैं, और NaOH का रिएक्शन कराओगे तो वो फिर से तो NaOH ही देगा ना, वो तो रहेगा वही वही सेम चीज़ है भाई कि बेस और बेस का रिएक्शन कराएंगे तो बेस ही मिलेगा, हमें कोई नई चीज़ तो मिली नहीं, हमने जो लिया था वही मिली, तो it means reaction नहीं हुआ, ठीक है। चलो सिंपल सी चीज़ है, आप ऐसे देखते देखो, एनालाइज किया करो कि यहाँ पे अगर एसिड होगा, ठीक है, एसिड होगा अगर, तो ये salt plus water plus carbon dioxide देगा हमें, है ना, सिंपल सी चीज़ है, कार्बन डाइऑक्साइड देगा, तो हम क्या बोल सकते हैं कि ये बेसिक इन नेचर अगर सॉल्ट दे रहा है, है ना। चलो अब आगे देखते हैं, how do acid react with bases, ठीक है, अगर Bases की बात करें, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हमने पढ़ा था भैया कि कोई भी एसिड लेते हैं तो वो सॉल्ट बनाता है और वाटर बनाता है। अभी हमने पीछे भी बात किया था किसका, सबसे बेसिक एसिड हमने लिया था HCl plus NaOH की बात की थी, ठीक है, तो क्या बना था, sodium chloride NaCl plus H2O, यही बना था ना, है ना। देखो कमेंट करते रहो, ठीक है, तुम्हें चीज़ें नहीं समझ में आती हैं कमेंट करते रहो, बताते रहो, ठीक है ना, कि एसिड है, ठीक है, और बेस का हमने रिएक्शन कराया तो सॉल्ट प्लस वाटर मिला। अब ये होता कैसे, ठीक है, ये होता कैसे है, इसकी बात करते हैं। तो ये क्या तोड़ता अपने आप को, जब आप एक्वस फॉर्म में मिलाते हो, ठीक है, ये एक्वस फॉर्म में हमने लिया मान लो, ठीक है ना, एक्वस फॉर्म में अगर बात करें कि एक्वस फॉर्म में हमने लिया तो ये भी एक्वस फॉर्म में मिलेगा, ठीक है, आयनिक होगा, वाटर तो एक्वस रहेगा ही, है ना। तो HCl क्या हुआ, H प्लस में अपने आप को तोड़ लिया और Cl माइनस में तोड़ लिया। तो NaOH की बात करें अगर, तो ये भी बेस का क्या काम होता है, अगर वाटर में हम मिलाते हैं तो OH माइनस आयंस देते हैं। सिंपल सी चीज़ हमने पढ़ा है ना कि एसिड अगर वाटर में मिलाते हैं तो वो H प्लस आयन देता है, और अगर बेस की बात करें तो वो OH माइनस आयन देता है, सिंपल सी बात है। बट एसिड क्या होता है, H प्लस आयन अकेले नहीं रहता, वो तुरंत H3O प्लस बना लेता है, हाइड्रोनियम आयन, ठीक है। तो ये क्या होता है, Na O, Na प्लस। तो सबसे पहली बात कि क्या होता है, वाटर बन जाता है, तो ये दोनों मिलके वाटर बना लिए, ठीक है, ये दोनों मिलके वाटर बना लिए, तो हमारे पास बचा क्या, दो आयंस बचे, Na, Na प्लस और Cl माइनस, तो दोनों मिलके क्या बनाएंगे, NaCl। आप हर केस में बोल सकते हो भाई, यहाँ पे आप कोई दूसरी एसिड भी लेके देख सकते हो, ठीक है, वो आपके ऊपर आप क्या लेके देखना चाहते हो, ठीक है ना। चलो अब आगे बात करते हैं हम, reaction of metal oxide with acid, है ना। जब हम मेटल्स ऑक्साइड की बात कर रहे हैं, ठीक है, ऑक्साइड क्या, O ठीक है, ऑक्साइड की बात कर रहे हैं। अब मेटल के ऊपर डिपेंड करता है, ये मान लेते हैं एमओ है, ठीक है, दिख रहा है ना सबको, एमओ है। अगर एमओ का रिएक्शन कराते हैं हम एसिड से, तब देखो हमें क्या मिलने वाला है। एक बार अगर आपको पता है तो आप कमेंट करो, ठीक है, आप कमेंट करो भाई, है ना, आप कमेंट करते रहो, चीज़ें तभी समझ में आएंगे जब आप कमेंट करोगे, ठीक है। मेटल ऑक्साइड प्लस एसिड अगर आप बनाते हो तो क्या चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, तो यहाँ पे भी सेम चीज़ें ही मिलती हैं यार, सॉल्ट मिलता है प्लस वाटर, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो आप फिर से बोल सकते हो कि ये इसका नेचर क्या होता है, बेसिक, बेसिक इन नेचर होता है, ठीक है। मेटल्स के ऑक्साइड क्या होते हैं, बेसिक इन नेचर होते हैं। आप सिंपल सी चीज़ें हैं ना, आप बोलते जाओ, है ना, आप सिंपल सी चीज़ें बोलते जा, बोल सकते हो कि क्या है ये बेसिक इन नेचर है, क्योंकि ये सॉल्ट प्लस वाटर बना रहे हैं तो ये क्या हो गया, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, है ना, या फिर आप इन्हें Bases भी बोल सकते हो कि ये Bases है, ठीक है। तो हम कोई एक एग्जांपल लेके देख सकते हैं। हमने अगर कॉपर की ही बात की, ठीक है, कॉपर का ऑक्साइड लिया हमने, ठीक है, कॉपर क्या होता है, सी यू टू प्लस, और ऑक्सीजन क्या होता है, टू माइनस, तो मिला के दोनों कंपाउंड बना लिए जीरो, ठीक है, दोनों मिलके क्या किए, कंपाउंड बना लिए। अब हमने क्या किया, एच सी एल ही ले लिया, ठीक है। अब बैलेंस करते हुए चलते हैं भाई, तो सी यू सी एल टू बन गया प्लस ऑफ एच टू ओ। तो आप क्या बोल सकते हो कि ये कौन सा सॉल्ट है, ये वाला कॉपर का सॉल्ट, ठीक है, कॉपर सॉल्ट, सिंपली आप बोल सकते हो, ठीक है, है ना। चलो इतनी चीजें हमें समझ में आ गई, ये कॉपर का सॉल्ट है, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं हमारे पास क्या, reaction of non metals with base. अगर नॉन मेटल्स की बात करें, ठीक है ना, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड, ठीक है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड क्या होते हैं, बेस होते हैं। ये भी देखो क्या होता है, हमने क्या किया, ऑक्साइड लिया, ठीक है, बेसिस से रिएक्ट करा दिया हमने, ठीक है ना, बेसिस से रिएक्ट करा दिया। अब क्या क्या चीज़ें हमको मिल रही हैं आप एक बार चेक करो सारे लोग, ठीक है। अगर नॉन मेटेलिक ऑक्साइड हम ले रहे हैं, ठीक है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड ले रहे हैं, तो उनसे रिएक्शंस करके क्या बन रहे हैं, बेस। और हमने देखो क्या लिया, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड, ठीक है, मेटल ऑक्साइड की बात नहीं कर रहे हैं हम, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड लिया और क्या लिया हमने, बेस। हमने रिएक्शन कराया तो क्या मिला हमें, सॉल्ट मिला, ठीक है, सॉल्ट प्लस वाटर, है ना, सॉल्ट प्लस वाटर मिला। देखो ये चीजें तुम्हें याद करनी पड़ेंगी थोड़ी सी, सॉल्ट प्लस वाटर, ठीक है, सॉल्ट प्लस वाटर। तो आप क्या बोल सकते हो कि बेस कभी भी सॉल्ट कब देता है? अगर आप बेस की बात कर रहे हो, कभी भी वो सॉल्ट कब देता है? जब ये एसिडिक इन नेचर हो, है ना, एसिडिक हो, एसिडिक हो या फिर Acids हो, है ना, ये तभी भैया हमारा सॉल्ट प्लस वाटर देगा जब ये क्या हो, जब ये क्या हो भाई, एसिडिक इन, इन नेचर, ठीक है, एसिडिक इन नेचर हो। अब यहीं पे बात कर लेते हैं बेस, अगर अगर बेस को मेटल से रिएक्ट कराते हैं, ठीक है, आपको यहीं पे रटने वाली चीज हो जाएगी एक, बेस को अगर मेटल से रिएक्ट कराते हैं, ठीक है, ठीक है, मेटल्स से रिएक्ट कराते हैं, तो हमने देखा था क्या हुई थी चीज़ें, हाइड्रोजन गैस रिएक्ट हुई थी, है ना, हाइड्रोजन गैस निकली थी, बट सारे केसेस में नहीं इवॉल्व हो रही थी। हमने ये चीज़ पढ़ी थी पहले, है ना, हमने ये चीज़ पढ़ी थी। तो देखो ये वाली चीज़ क्या होगी, हमें एक नई चीज़ मिली कि भैया सॉल्ट तो यहाँ पे भी मिल रहा था, ठीक है, सॉल्ट यहाँ पे भी मिल रहा था, बट हाइड्रोजन गैस मिल रही थी, है ना। तो मेटल्स क्या बोल सकते हो क्या कि एसिड है, है नहीं ना, क्योंकि वो वाटर नहीं दे रहा है ना। बट उनके अगर ऑक्साइड्स की बात करें, ठीक है, नॉन मेटल के ऑक्साइड्स की बात करें, नॉन मेटेलिक, ठीक है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स की बात करें तो वो सॉल्ट प्लस वाटर दे रहे हैं, इट मीन्स वो एसिडिक इन नेचर है। तो क्या अगर नॉन मेटल की रिएक्शन हम बेस की जगह एसिड से कराएं, ठीक है, एसिड से कराएं, समझने वाली चीज़ ये है ना कि अगर एसिड से हम फिर से रिएक्शन कराते हैं तो क्या वो कुछ रिएक्शन देगा? तो आप क्या बोल सकते हो भाई कि नहीं देगा। क्यों? क्योंकि वो खुद ही एक एसिड है, ठीक है, वो एसिड अगर आप एसिड की रिएक्शन एसिड से ही कराते हो तो वो कोई भी रिएक्शन नहीं कराता है, ठीक है, है ना। चलो अब हम नेक्स्ट लेक्चर में किसकी बात करेंगे, फुल्ली डिटेल में बात करेंगे, जितनी भी रिएक्शंस हमारी बची हैं, ठीक है, Bases की हो या फिर Acids की हो, Acids कैसे रिएक्ट करता है, एसिड की प्रॉपर्टीज़ क्या क्या है, सारी चीज़ें अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो होप आपको सेशन अच्छा लगा। थोड़ा सा यार प्रॉब्लम्स आ रही हैं बट जल्दी हम उसको फिक्स कर लेंगे, है ना, आप टेंशन नहीं लो, अच्छे से पढ़ाई करते रहो, सारी चीज़ें आपकी अच्छे वे में, एक फिक्स वे में होनी चाहिए, ठीक है। चलो तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय।